C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा पांच की पाठ्टे पुस्तक हमारे आसपास का दस्मा पाठ बोलती इमारतें प्रेश्ट 87 पहुँचे गोल कोंडा आखिरकार आज हम दीदी के साथ चल ही पड़े गोल कोंडा के लिए दीदी इतिहास पड़ती हैं और हमें उनके साथ इमारतें देखने में बड़ा मज़ा आता है सेलजा बोली अरे भाप रे कितना बड़ा दिखता है ये किला श्रीधर बोला और कितनी उचाई पर है कल्यानी बोली अरे ये दर्वासा भी तो देखो कभी देखा है इतना लंबा चौड़ा गेट सेलजा बोली बहुत भारी भी लगता है पता नहीं कितनी लोग मिलकर खूलते बंद करते होंगे इसे कल्यानी ने कहा गेट पर ये नुकीले लोहे के भाली जैसे क्या दिख रहे हैं ये क्यों लगाए गए होंगे सेलजा ने कहा इतनी मोटी मोटी दीवारें भी तो देखो श्रीधर कहने लगा कभी इतनी चौड़ी दीवार नहीं देखी कल्यानिन ने कहा, यह दीवार कहीं-कहीं गोलाई में आगे की तरफ निकली हुई है दीदी बोली, यह बुर्ज है, देखो बुर्ज दीवार से ज्यादा उचे हैं इस किले की बाहरी दीवार में 87 बुर्ज हैं मोटी दीवारें, लंबा चौड़ा गेट और इतने सारे बुर्ज सुरक्षा के कितने कड़े इंतिजाम थे। प्रिष्ट अठासी सोचो, इतने सारे बुर्ज क्यों बनाए गए होंगे? बुर्ज में ये बड़े बड़े छेद क्यों बने होंगे? सीधी सपाट दीवार से जहांगने में और एक उँचे बुर्ज से जहांगने में क्या अंतर होगा? बुर्ज के पीछे खड़े होकर, छेदों में से देखने वाले सिपाहियों को हमला करने में क्या मदद मिलती होगी? किले में कितना कुछ? शेलजा बोली क्या यह किला राजा ने अपने रहने के लिए बनवाया होगा? यह कितना पुराना होगा? कल्यानी बोली बाहर लिखा था कि सन पंदरा सो अठारा से सोला सो सतासी तक यहां कुतुब शाही सुल्तानों ने एक के बाद एक राज किया दीदी बोली हाँ उससे भी पहले सन बारह सो में यह किला मिट्टी का बना था और यहां दूसरे राजाओं का राज था सेलजा बोली अरे इस बोड़ पर किले का नक्षा है शरीधर बोला इस नक्षे में कितने सारे बाग और कारखाने दिख रहे हैं और देखो किले के अंदर कई सारे महल भी है सेलजा ने कहा इसका मतलग तो यहां पर सुल्तान के अलावा और भी बहुत से लोग रहते होंगे किसान और कारखानों में काम करने वाले लोग भी तो रहते होंगे कल्याणी ने कहा फिर यह तो पूरा शहर ही होता होगा प्रिष्ट नवासी सुल्तान का महल श्रीधर बोला ये सीड़ियां तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही सेलजा बोली उस जमाने में भी दो मनजिलां इमारते थी कल्याणी बोली अब तो ये है टूटी फूटी हालत में है लेकिन अंदाजा तो होता है कि इसमें कितने बड़े बड़े हॉल और कमरे होंगे श्रीधर बोला और ये देखो दीवारों पर कितनी बारीख और खूबसूरत नकाशी की गई है कल्याणी बोली एक छट पर हमने फववारे जैसा भी तो देखा था दीदी बोली हाँ इस किले में कई बड़े बड़े टैंक और फववारे थे जिन में हर समय पानी चलता रहता था वाह उस जमाने की इंजीनियरिंग सोचो आज भी इंजीनियर जब मकान बनाते हैं तो कई जगह बरसातों में सीलन आ जाती है यहाँ तो छट पर पानी के फववारे चलते थे तब भी ये इमारतें कितनी समझ से बनाई गई थी सोचें कि 500 साल पहले लोग कैसे रहते थे दिमाग में कई सारे सवाल आते हैं जैसे पानी इतनी उचाई पर कैसे चड़ता होगा तुम भी अनुमान लगाओ सोचो और चड़्चा करो फववारे कैसे चलते होंगे हवा और रोशनी का क्या इंतजाम होगा सामने के चित्र में दीवार पर की गई नकाशी को ध्यान से देखो इतनी सुन्दर और बारीक नकाशी करने में किन औजारों का इस्तेमाल होता होगा हमारे देश में आज भी कई जगा बिजली नहीं है पर जिन जगहों पर बिजली है अगर वहां एक हफते तक बिजली ना आए तो कौन-कौन से कामों के लिए बहुत मुश्किल होगी कहां है पूर्व पश्चिम तुम जिस जगह पर हो वहां पर सूरज किस तरफ से उगता है और किस तरफ डूबता है पता करो कि तुम जहां खड़े हो वहां से पूर्व दिशा में क्या-क्या है तुम्हारे पश्चिम में क्या-क्या है अब पता करो कि तुम्हारे उत्तर और दक्षिन में क्या-क्या है प्रिष्ट 91 यहाँ पर गोल कोंडा का एक नक्षा दिया गया है बताओ और लिखो गोल कोंडा के नक्षे को देखो चारों दिशाएं तीर की निशान से दिखाई गई है अगर तुम बोडली दर्वाजे से किले के अंदर देख रहे हो तो कटोरा हौज किस दिशा में है अगर कोई बंजारा दर्वाजे से अंदर आ रहा है तो कटोरा हौज उसकी किस दिशा में होगा बाला हिसार से तुम किस दिशा में चलोगे की मोती महल पहुँच जाओ किले की बाहरी दीवार पर कितने दर्वाजे दिख रहे हैं गिनकर बताओ किले में कितने महल है पानी के लिए क्या-क्या इंतजाम दिख रहे हैं जैसे बावडी, कुए, हौज नक्षे में एक सेंटीमीटर जमीन पर एक सो दस मीटर की दूरी दिखाता है अब बताओ, नक्षे में फतेह दर्वाजे से बाला हिसार रिक्तिस्थान सेंटीमीटर की दूरी पर है जमीन पर यह दूरी रिक्तिस्थान मीटर होगी मकई दर्वाजे से फतेह दर्वाजा कितनी दूर है प्रिष्ट बयानवे ये हमले क्यों? हम आपसे बात कर रहे हैं कि श्रीधर ने तोप दिखाने के लिए हमें आवाज दी तोप को देखने की उत्सक्ता से हम सब भी तेजी से वहां पहुँचे सेलजा बोली यह तोप तो कुतुपशाही सुल्तान की ही होगी दीदी बोली तोप का इस्तेमाल औरंगजेव ने किया था जानते हो औरंगजेव बातशाह की पूरी फौज बंदूकों और तोपों के साथ यहां हमला करने आई थी पर वह किले में घुजबी नहीं पाई उसकी पूरी सेना आठ महीनों तक बाहर ही बैठी रही सेलजा बोली दिल्ली से इतनी दूर यहां तक फौज तोपों के साथ क्यों आई होगी दीदी ने कहा बादशाहो या राजा सभी का यही खेल था अपना राज फैला सकें छोटे छोटे राजाओं और सुल्तानों से अपना रिष्टा जोड सकें और उन्हें अपने इलाके में शामिल कर सकें इसके लिए कभी तो दोस्ती और चापलूसी से काम चलाते थे कभी परिवार में शादी करा कर या फिर हमला करके कल्याने बोली इतनी तोपों और बंदूकों के साथ भी बात चाहा की सेना अंदर क्यों नहीं गुश पाई सेलजा ने कहा अरे इतनी सारी मोटी मोटी दिवारे नहीं देखी और नक्षे में तो दिवार से लगी एक लंबी गहरी खाए भी दिखती है तो सेना अंदर कैसे आती श्रीधर बोला अगर सेना किसी दूसरी तरफ से आने की कोशिश करती तो भी यहां बुर्ज पर बैठे सीपाईयों को दूर दूर तक सब कुछ साफ नजर आ जाता मुश्किल तो हुआ होगा हमला करना कल्यानी बोली सोचो फौज घोडों और हाथियों पर सवार हाथों में बंदू के लिए आगे बढ़ रही है यहां सुल्तान के फौजी बंदू को के साथ तैनात है सेलजब बुली ओहो पता नहीं इस लडाई में दोनों तरफ के कितने ही सिपाही और लोग मारे गए होंगे हमले होते ही क्यों है प्रिष्ट तेरानवे श्रीदर अरे तोप तो बहुत पुरानी बात होई आज कल तो बहुत सारे देशों के पास नूकलियर बंब है इससे तो एक ही बार में कितनी तबाही हो सकती है चर्चा करो क्या तुमने हाल ही में सुना है कि किसी देश ने दूसरे देश पर हमला किया हो पता करो कि ये हमला क्यों हुआ होगा किस तरह के हतियार इस्तेमाल किये गए थे किस किस तरह का नुकसान हुआ पता करो श्रीधर ने कल किले में जो तोब देखी थी, वह कांसे की बनी है तुमने कभी कांसे की कोई चीज देखी है? बताओ क्या? कांसे की चीजें हजारों साल पहले से आदिवासी बनाते आए हैं आज भी सोचकर हैरानी होती है कि गहरी खानों में से तांबा और टिन कैसे निकालते, पिगलाते होंगे? फिर कैसे उनसे सुन्दर सुन्दर चीजें मनाते होंगे? तुम्हारे घर में या आसपास कांसे की कौन-कौन सी चीजे थी? या आज भी हैं? रंग से पहचानने की कोशिश करो कि कौन सी चीज तांबे की, पीतल की और कांसे की बनी है जब टेलेफोन नहीं था दीदी हमसे राजा के महल में एक जगहा खड़े रहने के लिए कहकर खुद फथे दरवाजे पर चली गई कुछ देर बाद दीदी की आवाज आई होश यार, मैं सुल्तान अबुलहसन हूँ मुझे गाना बजाना और कुछी पूड़ी नृत्य बहुत पसंद है हमें बहुत हासी आई लेकिन हम हैरान भी थे कि दीदी की आवाज इतनी दूर तक पहुँची कैसे बाद में उन्होंने बताया कि फतह दर्वाजे पर खड़े होकर कुछ भी बोलें तो राजा के महल में यहां सुनाई देता है प्रिष्ट चौरानवे पानी का इंतजाम यहां एक चित्र बना है उस जमाने की बहुत पुरानी पेंटिंग को देखकर बनाया गया है सुचो बैलों का इस्तिमाल क्यों हो रहा है अंदाजा लगाओ कि बैलों के घूमने से इस जंडे के ठीक नीचे लगा ड्रम किस दिशा में घूमेगा उसके साथ लगा दातेदार पहिया फिर किस दिशा में घूमेगा हाथ के इशारे से बताओ देखो दातेदार पहिये से लगा डंडा जमीन के नीचे से जाकर किस पहिये से जुड़ा है बैलों के घूमने से डिबों की माला पानी को उपर चढ़ाती है कैसे चढ़ाती है? अब क्या कुछ पता चला कि किस तरह पानी को कुएं से निकाल कर टैंकों में भरा जाता होगा आज भी हमें किले की दीवार में मिट्टी के पाइप दिखते हैं इनी के जरीए महल में जगा जगा पानी पहुचाया जाता होगा तुमने इस तरह एक दूसरे से जुड़े पहियों का इस्तेमाल होते हुए और कहां देखा है? जैसे साइकिल में, गियर या और कहीं? अपने आसपास देखो और पता करो कि आज जमीन के नीचे से पानी को उपर तक कैसे कैसे चढ़ाया जाता है? बिजली से पानी को उपर तक कैसे चढ़ाया जाता है? बिना बिजली के पानी को उपर कैसे चढ़ाएंगे? प्रिष्ट पिच्यानवे हाल किया बेहाल क्यों? आवाजें निकालते और उनकी गूँज सुनते हुए सभी महराप के नीचे से गुजर रहे थे श्रीधर बोला पत्थर के नीचे इस सुरंग जैसी जगा में बहुत ठंडी हवा आ रही है सेलजबोली लिखा हुआ था कि यहां फौजी रहते थे श्रीधर बोला अरे यह देखो यह बोर्ड भी है उस पर लिखा है दीवार पर लिखना मना है फिर भी इस दीवार का यह हाल सेलजबोली ओहो मैं तो सोचकर ही सिहर जाती हूँ कि इस दीवार ने सेलजबों सालों में क्या-क्या नजारे देखी होंगे कितने ही सुल्तान और उनकी बेगम, हाथी, घोड़े और न जाने क्या-क्या पर हम लोगों ने कुछ ही सालों में इसका क्या हाल कर दिया है कल्यानी बोली, पता नहीं लोग इन दीवारों को अपने नाम लिख लिख कर गंदा क्यों कर देते हैं आँखें बंद करके पहुँचो उस जमाने में मान लो कि तुम उसी समय में हो जब गोल कोंडा में पूरा का पूरा शेहर बसा था अब इन सवालों के बारे में सोचो और अपनी क्लास में बताओ चाहो तो ग्रूप में नाटक भी कर सकते हो सुल्तान अपने महल में क्या कर रहे हैं? उनके कपड़े कैसे हैं? उनके सामने कौन-कौन से पकवान पेश हो रहे हैं? लेकिन बेचारे हैं किन फिक्रों में और हां किस भाशा में बात कर रहे हैं प्रिष्ट 96 उनके महल पर फवारे तो चल ही रहे होंगे न अंदर से महल आलिशान पर्दों और कालीनों के साथ कैसा लग रहा है और गुलाब चमेली के फूलों की खुश्बू कहां से आ रही है किस किस चीज के कारखाने देख पा रहे हो कारखानों में कितने लोग काम कर रहे हैं उन लोगों ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं कितनी देर काम करते होंगे अरे वहां देखो वह कारिगर पत्थरों को छैनी और हथोडों से काट-काट कर कितनी सुन्दर नकाशी कर रहा है क्या पत्थरों की धूल से कारिगर को कोई दिक्कत हो रही है म्यूजियम पहुंचे गोल कोंडा देखकर वापसी में ये बच्चे हैदराबाद के म्यूजियम में भी गए म्यूजियम यानि संग्रहाल है म्यूजियम में बहुत पुरानी चीज़ें रखी होती है इस म्यूजियम में गोल कोंडा किले के आसपास खुदाई के दौरान मिली चीजे भी थी जैसे बर्तन, ओजार, जेवर, हतियार वगेरा सेलजा बोली अरे ये बर्तनों के टुकड़े भी संभाल कर इस शीशे की अलमारे में क्यों रखे हुए है वे देखो वे चोटी सी प्लेट तो कां से की है वे नीला टुकड़ा तो चीनी मिट्टी कासा लगता है दीदी बोली इनी सब चीजों से तो पता चलता है कि उस जमाने में लोग कैसे रहते थे किन-किन चीजों का इस्तेमाल करते थे और क्या-क्या बनाते थे सोचो अगर यह सब संभाल कर नहीं रखा होता तो क्या तुम आज उस जमाने के बारे में इतना कुछ जान पाते प्रिष्ट 97 लिखो तुमने आस-पास किस-किस तरह के बरतनों का इस्तेमाल होते देखा है अपने दादा-दादी से पता करो कि उनके समय में और किस-किस तरह के बरतनों इस्तेमाल में लाई जाते थे क्या तुम भी कभी किसी म्यूजियम में गए हो या उसके बारे में सुना है वहाँ क्या-क्या होता है इमारत का सर्वे लिखो क्या तुमारे घर के आसपास कोई ऐसी पुरानी इमारत है जिसे देखने के लिए लोग आते है यदि है तो कौन सी क्या तुम कभी कोई ऐसी ही पुरानी इमारत देखने कहीं दूर गए हो कौन सी वह तुमें क्या कुछ बोलती सी लगी क्या जान पाए उस समय के बारे में जब वह इमारत बनी थी वह कितनी पुरानी है तुम्हें कैसे पता लगा वह किस चीज से बनी है किस रंग की है क्या उसमें कुछ खास तरह के डिजाइन बने है अगर बने हैं तो तुम भी बनाओ उसमें कौन लोग रहते होंगे वहां क्या क्या काम होता होगा क्या अभी भी उसमें लोग रहते हैं प्रिष्ट 98 तुम भी अपना म्यूजियम बनाओ रजनी केरल के मलापुरम जिले के एक सरकारी स्कूल में पढ़ाती है उन्होंने अपनी क्लास के बच्चों के साथ मिलकर अपने और आसपास के बहुत से घरों से पुरानी चीजें जमा की जैसे पुरानी छडियां, छत्रियां, लकडी की खडाउं यानि चपल, बर्तन वगेरा उन्होंने आजकल ये सब चीजें जैसी होती हैं वे भी देखा फिर बच्चों ने और रजनी ने मिलकर एक प्रदर्शनी लगाई जिसे आसपास के लोग भी देखने आए तुम भी ये कर सकते हो यहां एक चित्र बना है जो लगबख 500 साल पुरानी पेंटिंग है चित्र में लोग किस किस तरह के काम करते नजर आ रहे हैं कितनी औरतें और कितने मर्द काम कर रहे हैं देखो यह भारी खंभा ढलान पर कैसे उपर ले जा रहे हैं भारी चीज ढलान पर चढ़ानी आसान होती है या सीधी उपर ले जानी क्या मशक में भर कर पानी ले जाता हुआ आदमी देख पाए हम क्या समझे संगीता को लगता है कि म्यूजियम में पुरानी चीजें संभाल कर रखना बेकार है तुम उसे कैसे समझाओगे कि म्यूजियम होना कितना जरूरी है तुम्हें क्या लगता है? इस पार्ट का नाम बोलती इमारतें क्यों रखा गया? बोलती इमारतें अभी आप सुन रहे थे कक्षा 5 की पार्ठे पुस्तक हमारे आसपास का दस्वा पार्ट प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत